जब laptop और desktop की speed की बात आती है तो वहाँ पे हमेशा ये कंफ्यूजन होता है कि अपने laptop में RAM को इंक्रीज़ किया जाए या RAM को बढ़ाया जाए, या फिर वहाँ पे हार्ड डिस्क जो है हार्ड डिस्क की आरपीएम ज़्यादा आरपीएम वाली हार्ड डिस्क ले जाए या फिर वहाँ पे SSD लगा लें। तो बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहती है कि RAM बढ़ाएं या फिर हार्ड डिस्क निकाल के SSD लगाएं। हमारे पास भी बहुत सारे कस्टमर आते हैं और वो हमेशा यही पूछते हैं कि सर आप बताइए कि laptop में RAM बढ़ाने से हमारे laptop की speed बढ़ेगी या फिर SSD लगा लें तब हमारी laptop की speed इंक्रीज होगी। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे इस Video में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल SM Techno Guru में। मैं हूं Sunil Maurya. दोस्तों जब speed की बात आती है तो speed डिपेंड करता है कि आपको काम क्या करना है। जैसे अपने laptop में दो जी बी है, चार जी बी है, तो वो आपके laptop की जो मेमोरी है बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आप ये सोचते होंगे कि अगर laptop की speed बढ़ानी है तो हम दो जी बी laptop में है तो चार जी बी बढ़ा लें, चार जी बी से भी नहीं हो रहा है तो आठ जी बी बढ़ा लें, आठ जी बी से भी नहीं हो रहा है तो बत्तीस जी बी बढ़ा लें। तो अब दोस्तों जो RAM होती है, RAM को बढ़ाने से क्या हमारी speed बढ़ती है या नहीं बढ़ती है? तो अब यहाँ पे एक चीज़ समझना ज़रूरी होती है कि देखिए, जब भी, भी laptop में या अपने कंप्यूटर में जब भी, भी कोई भी काम करते हैं, जैसे कोई सॉफ्टवेयर को ओपन करके उस पर काम करना होता है, तो जब भी, भी वो सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता है तो वो क्या होता है कि RAM के अंडर में आ जाता है, वो RAM में खुला होता है। तो वो जब भी, भी उस सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं तो वो RAM पे काम होता है। तो जैसे मान लीजिए कि कोई भी, अगर जैसे मान लीजिए माइक्रोसॉफ्ट का कोई भी प्रोग्राम ऑन कर रहे हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इनमें से कोई भी अगर प्रोग्राम ऑन कर लेते हैं तो वो मैक्सिमम एमबी में होता है। उसकी जो उसकी मेमोरी होती है वो, या उसकी जो फाइल होती है वो फाइल की साइज मैक्सिमम एमबी में होगी, वो जीबी में शायद ही जाती है। जीबी में वो फाइलें जाती हैं जैसे वीडियो एडिटिंग होती है या फिर आप ऑटो कैड पे काम कर रहे हैं उसमें होती है, तो उसमें जीबी में फाइलें जाती हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल वर्क कर रहे हैं जैसे कि Photoshop, Corel Draw, office work, जैसे फोटो, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, इन चीज़ों पे काम कर रहे हैं तो इनकी जो फाइल होती है मैक्सिमम एमबी में 400, 500, ये मैक्सिमम एमबी है। तो वहाँ पे आप अपने laptop में चार जी बी RAM लगाए हैं तो अगर मान लीजिए कि अगर कोरल ड्रा पेज मेकर पे अगर काम कर रहे हैं तो उसका मान लेते हैं कि मैक्सिमम जो फाइल है वो 500 एम बी है, जबकि मैं ये 500 एम बी बहुत ज़्यादा साइज बता दिया हूँ। लेकिन अगर मान लेते हैं कि 500 एमबी है। तो आपने अपने laptop में चार जी बी रैम यूज कर रहे हैं, तो आप चार जी बी रैम कर रहे हैं तो आप पाँच सौ ही एम बी तो भरा, यानी कि एक जी बी भी आपके रैम का यूज नहीं हुआ। तो क्या फ़ायदा हुआ चार जी बी लगाने से? तो दोस्तों यहाँ पे जो स्पीड होती है वो RAM बढ़ाने, रैम की मेमोरी बढ़ाने से आपके laptop की speed नहीं बढ़ेगी। अब बात आती है फिर बढ़ेगी किससे, तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर पे जो काम करते हैं वो तो RAM में होता ही है। तो अब बात आती है कि RAM कितने स्पीड से काम कर रहा है। वो तो RAM बढ़ाएंगे तो आपकी मेमोरी बढ़ेगी, उसकी जगह बढ़ेगी, लेकिन उसका काम करने की क्षमता नहीं बढ़ रही है यहाँ पे। यानी कि जब भी भी रैम खरीदें तो रैम या अपने laptop में जो भी रैम या Desktop में जो भी रैम लगाएं तो उसका देखें कि उसकी स्पीड क्या है, कितने मेगा हर्ट्ज़ की स्पीड दे रहा है। तो जितने ज़्यादा मेगा हर्ट्ज़ की स्पीड लेंगे उतना ही अच्छा आपका जो जिस सॉफ्टवेयर पे काम करेंगे उस सॉफ्टवेयर की परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। जैसे कि यदि आपके laptop में इक्कीस सौ मेगा हर्ट्ज़ या फिर कहें तो बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़, बयालीस सौ मेगा हर्ट्ज़, जब ऐसे मेगा हर्ट्ज़ यानी कि जितना मेगा हर्ट्ज़ आप रैम की स्पीड रहेगी उसी के हिसाब से जो आप सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं उस सॉफ्टवेयर की स्पीड मिलेगी। तो हमेशा ये चीज़ें ध्यान में मत रखिए या गलतफहमी में मत रहिएगा कि हम RAM बढ़ा देंगे तो हमारी स्पीड बढ़ जाएगी, ये चीज़ें नहीं होती है। अब यहाँ पे डिपेंड इस पे सोचिएगा कि जो हम RAM खरीदे हैं उसका मेगा हर्ट्ज़ यानी कि जो उसकी स्पीड है वो कितनी स्पीड है, उस रैम की ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड लेने की कोशिश करिएगा। यानी कि जो मेगा हर्ट्ज़ है उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही आपके सॉफ्टवेयर पे या जो सॉफ्टवेयर पे काम करेंगे उसकी स्पीड ज़्यादा मिलेगी। तो ये तो रहा जो सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं वहाँ पे ये लैप रैम की जो फ्रिक्वेंसी है फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करती है स्पीड। अब बात आती है तो फिर SSD क्यों लगाएं। अब ये तो काम हो गया, इसी से स्पीड बढ़ गई तो SSD क्यों लगाएं। दोस्तों जो SSD होती है, SSD की जो लाइफ होती है वो लाइफ बहुत ज़्यादा होती है हार्ड डिस्क के अपेक्षा, और हार्ड डिस्क SSD से थोड़ा सा स्लो चलता है, और जबकि SSD जो होती है हार्ड डिस्क से बहुत ज़्यादा फास्ट चलती है। इसमें अंतर ये होता है कि जो SSD होती है वो एक चिप लेवल पे काम, एक चिप होती है, और ऐसे जो हार्ड डिस्क होता है उसमें मैग्नेट प्लेट लगे होते हैं। यानी कि जब भी, भी किसी भी इंफॉर्मेशन को हार्ड डिस्क से निकालना होता है, जब उसको इंफॉर्मेशन दी होती दी जाती है तो उस स्पीड से यानी कि उस आरपीएम की स्पीड से इतना तेज़ दौड़ता है, और जितना तेज़ी से वो दौड़ेगा उतना ही तेज़ी से वो आपके डेटा को पिक करेगा या रीड करेगा या राइट करेगा।
लेकिन वहीं पे SSD में क्या होता है कि SSD में जो भी डेटा होंगी वो सीधा डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन देंगे, डायरेक्ट पिक करके तुरंत आपको आपके सामने या आपके मॉनिटर पे रख देगा या आपके आपके सामने डिस्प्ले कर देगा। SSD या हार्ड डिस्क में बस इतना ही अंतर होगा कि जो हार्ड डिस्क आप laptop में यूज़ कर रहे हैं तो जो स्टार्टअप होगा, यानी कि जैसे ही आप पावर बटन ऑन करेंगे या फिर जैसे ही उसे स्टार्ट करेंगे अपने laptop को, तो वहाँ पे जो स्टार्टअप होता है या जो बायोस स्टार्टअप होता है वो थोड़ा सा स्लो होगा। यानी कि मान के चलिए कि आधा मिनट या फिर एक मिनट मैक्सिमम मान लेते हैं, तो इतना टाइम लगता है हार्ड डिस्क से स्टार्ट होने में। और जब SSD लगा देंगे तो मैक्सिमम दस, पाँच से दस सेकेंड में आपका laptop या कंप्यूटर ऑन हो जाएगा। तो जो जो कंप्यूटर को स्टार्ट करने का जो टाइमिंग होता है वह SSD से बहुत ज़्यादा या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो SSD का ये फ़ायदा है। उसके बाद SSD का तब यूज होता है जब किसी एक फाइल्स को एक ड्राइव से दूसरे ड्राइव में ट्रांसफ़र करते हैं, यानी कि कंप्यूटर से किसी पेन ड्राइव में, किसी हार्ड डिस्क में जब ट्रांसफ़र करते हैं तब वहाँ पे हार्ड डिस्क की स्पीड होती है, वहाँ RAM की स्पीड नहीं होती है, वहाँ पे हार्ड डिस्क की स्पीड होती है। तो SSD या हार्ड डिस्क आपके बूट टाइमिंग को बढ़ाता है, उसकी स्पीड जो होती है या, या SSD जब लगाएंगे तो आपके laptop की जो बूट टाइमिंग होती है उसको बहुत कम कर देता है, यानी कि जो स्पीड होती है बहुत ज़्यादा हो जाती है। ज़्यादा तेज़ी से कोई फाइल एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र होता है, इसकी स्पीड SSD से मिलती है। आई होप आप समझ गए होंगे कि अपने laptop में क्या चीज़ लगाएंगे तो कौन सी स्पीड बढ़ेगी। यानी कि यदि आप डाउनलोडिंग करते हैं या कोई बस लेन देन का काम करते हैं, डेटा ट्रांसफ़र का काम करते हैं, तो हम हमारा सजेशन रहेगा कि आप वहाँ पे SSD use करिए। या फिर कोई अगर प्रोग्राम पे काम करते हैं तो वहाँ पे मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप RAM जो खरीद रहे हैं, जो RAM लगा रहे हैं, उस RAM की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करें। जितनी ज़्यादा रहेगी उतना आपका प्रोग्राम तेज़ी से रन करेगा। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा कि कौन सा SSD लगाएं या RAM लगाएं। तो जल्द से जल्द दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें, जिससे कि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।